Success एक ऐसा शब्द जो दुनिया में हर इंसान अपने नाम के साथ जोड़ना चाहता है, लेकिन एक कड़वी सच्चाई है कि दुनिया में केवल दो से तीन प्रतिशत लोग ही अपने जीवन में मनचाही सफलता हासिल कर सकते हैं। बाकी के सत्तानवे परसेंट लोग, संतानवे प्रतिशत लोग जीवन भर अपनी पूरी ताकत लगाकर अथक संघर्ष करने के बावजूद भी सफल नहीं हो पाते। आखिर क्या है वो सीक्रेट जो दुनिया में केवल तीन प्रतिशत लोग ही जानते हैं, जिसके द्वारा जीवन में सफलता हासिल की जा सकती है? और क्या सत्तानवे परसेंट लोग की असफलता के पीछे का कारण यही है कि वो उन सीक्रेट्स को, उन रहस्यों को नहीं जानते जिसके जरिए जीवन में अपार सफलता हासिल की जा सकती है? दोस्तों, मैं Sandeep Kumar आप सभी का अपने इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूं। और आज से मैं एक सीरीज लॉन्च कर रहा हूं जिसके जरिए मैं वो रहस्य, वो सीक्रेट्स, वो रास्ते, वो जरिया आपके साथ शेयर करने वाला हूं, जिस पे चल के, जिन्हें अपनाकर आप अपने इस जीवन में बेहतरीन सफलता हासिल कर सकें, जीवन में संघर्ष को कम से कम कर सकें और आनंद को इन्हांस कर सकें। दोस्तों, वैसे तो दुनिया में सफलता को लेकर हर इंसान का अपना अपना मापदंड, अपनी अपनी परिभाषा होती है, लेकिन यहाँ मैं कुछ कॉमन फैक्टर्स, कुछ कॉमन परिभाषा, कुछ कॉमन Parameters की बात करूंगा जो सभी के लिए एक तरह से काम करती हैं, जो सभी के लिए आवश्यक हैं। दोस्तों, अगर मैं सही मायने में कहूं तो सफलता के तीन Parameters हैं। There is three parameters to become successful. पहला parameter, a person need to have appropriate amount of wealth, money to become successful. हो सकता है कि आप में से कई लोगों के विचार मेरे इस पैरामीटर से डिफर करते हों, और हो सकता है कि आप में से कुछ लोग ये कहें कि पैसा Success का पैमाना नहीं हो सकता। कई बार ऐसी बातें कही जाती हैं। दोस्तों, आज जिस दुनिया में हम रहते हैं ये एक मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड है, और इस मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में आप अपने 99% प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशंस पैसे से बाई कर सकते हैं। यकीन करें कि अगर आपके पास धन है, पर्याप्त धन है, तो आप अपने निन्यानवे प्रतिशत समस्याओं को चुटकियों में सुलझा सकते हैं। And it is very practical. लेकिन समस्या यह है कि दुनिया में 97% लोग पैसे को लेकर नेगेटिवली प्रोग्राम्ड होते हैं। हमें बचपन से पैसों को लेकर नकारात्मक तरीके से प्रोग्राम किया जाता है। मुझे आज भी याद है कि बचपन में जब मैं पैसे की डिमांड करता था अपने पेरेंट्स से तो मुझे डांट मिलती थी, और तब मुझे ये एहसास होता कि पैसा मांग कर या पैसे की डिमांड करके मैंने कोई अपराध कर दिया है। और कहीं ना कहीं अनकॉन्शियसली मेरे Mind में एक पैसे को लेकर एक नकारात्मक धारणा थी कि पैसा जो है वो कोई नेगेटिव एंटिटी है, जिसकी डिमांड करना या जिसके बारे में सोचना एक नेगेटिव एक्टिविटी है।
इसके अलावा दुनिया में जो सबसे बड़ा झूठ बार-बार बोला जाता है, that is money is not all. मैंने ज़्यादातर लोगों को कहते हुए सुना है पैसा सब कुछ नहीं होता। मेरे दोस्त, ये दुनिया का सबसे बड़ा झूठ है। Because you may say that money is not all, but the truth is money is for all. हर चीज के लिए आपको पैसे की जरूरत है। एक छोटे से एग्जाम्पल से मैं इस बात को तथ्यात्मक तौर पे आपके सामने रखना चाहता हूं। मैं चूंकि मैंने करियर की शुरुआत चाइल्ड काउंसलर से करी थी, चाइल्ड ट्रेनर से करी थी, स्टूडेंट ट्रेनर से करी थी, सो ऐसे में बच्चों के मन की बात जानने की जिज्ञासा मेरे भीतर बहुत ज़्यादा रहती है। और एक दिन का वाकया है, मैं अपने पार्किंग लॉट पे खड़ा था और वहाँ पे दो बच्चे आपस में खेलते खेलते बात कर रहे थे और मैं छुपकर उनकी बातों को सुन रहा था। माफ़ी चाहूँगा, बट मैं कई बार ऐसी चीज़ें करता हूँ कि छुपकर मैं बच्चों की बातों को सुनता हूँ कि आखिर उनके अंतर्मन में चल क्या रहा है, किस प्रकार से वो चीज़ों को एक्सप्रेस कर रहे हैं। इसी क्रम में पहला बच्चा दूसरे बच्चे से कहता है, जानते हो मेरा एक दोस्त है जिसके पापा उससे बहुत प्यार करते हैं। दूसरे बच्चे ने पूछा, तुम्हें कैसे पता? तो पहले बच्चे ने कहा कि उसने अपने जन्मदिन पे अपने पापा से एक फ़ोन मांगा और उसके पापा ने उसे आईफोन ला के दिया। So the iPhone is the parameter how much you love your childrens. This is a fact, we can not ignore it. आज के डेट में हर जगह, हर चीज, हर संदर्भ में आपको पैसे की आवश्यकता है। इवन आपको अनकंडीशनल लव को भी एक्सप्रेस करने के लिए पैसे की आवश्यकता है। So we are living in a materialistic world where money is a very important entity. We have to accept it. But unfortunately, as I said, जैसा मैंने कहा, हम में से ज़्यादातर लोग, हो सकता है कि आप भी उनमें से एक हों, पैसे को लेकर नकारात्मक तरीके से प्रोग्राम्ड होते रहे हैं। अगर आप इस प्रोग्रामिंग के बारे में जानना चाहते हैं क्या है वो नकारात्मक programming, you can go to the description, there is a link about the whole thing, how we are negatively programmed for money from our childhood. उस वीडियो को आप जरूर देखें। इसके अलावा आज के दौर में जिस प्रकार से महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है, जो इन्फ्लेशन रेशियो है और हमारा अर्निंग रेशियो है, इसके बीच जो डिसबैलेंस क्रिएट हो रहा है, ये एक बहुत बड़ा फैक्टर है जो हमें ये वार्न कर रहा है that we need newly program ourself for money, for earning, for wealth. ये बात केवल पैसे कमाने भर नहीं रह गई, बात सर्वाइवल की आ गई है। आपको हर महीने एक अप्रोप्रिएट अमाउंट ऑफ वेल्थ चाहिए, मनी चाहिए, then you can survive in this materialistic world. वो अमाउंट क्या होना चाहिए, कितना होना चाहिए, इन्फ्लेशन एंड अर्निंग रेशियो किस प्रकार से डिसबैलेंस हो रहा है, आप इन चीज़ों को भी समझेंगे मेरे उस वीडियो में जो डिस्क्रिप्शन में जिसकी लिंक पड़ी है। आप उस वीडियो को जरूर देखें।
इसके अलावा money mastery, money mindset and skills to earn enormous money, ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम्स, ऐसे बहुत सारे सेशंस, ऐसे बहुत सारे वीडियोस मैं लेकर आ रहा हूं आपके लिए, ताकि आप अपने आप को पैसों के लिए इस प्रकार प्रोग्राम करें कि आप जीवन में उस उच्चतम सफलता को हासिल कर पाएं जो हमेशा से आपके डिज़ायर या ड्रीम्स में रहे हैं। दोस्तों, यहाँ दूसरे पैरामीटर की अगर बात की जाए तो जो दूसरा पैरामीटर है जिसके जरिए हमें ये एहसास या हम ये मान सकते हैं that yes we are successful, that is social recognition. Social recognition is a very important factor to become successful. हम एक छोटे से एग्जाम्पल से इसे समझने का प्रयास करते हैं। मान लो दुनिया में ऐसे बहुत से लोग हैं जो गलत रास्ते से अतिरिक्त धन कमाते हैं, लेकिन दुनिया में ज़्यादातर लोग उनसे दुखी या परेशान हैं, उन्हें कोई सोशल रिकॉग्निशन नहीं मिलता। क्या केवल उनके पास अपार धन होने से हम उन्हें एक सफल इंसान मान सकते हैं? क्या आपके पास पर्याप्त धन हो लेकिन आपके जीवन में आपको सम्मान देने वाला कोई ना हो, आपको रिकॉग्नाइज करने वाला कोई ना हो, आपका आदर करने वाला कोई ना हो, क्या ऐसे हालात में आपके पास पर्याप्त धन होने के बावजूद भी अपने आप को आप सफल मान सकते हैं? बिल्कुल नहीं। हो सकता है कहीं आपके जहन में ये बात हो कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके पास धन है but nobody is recognising them, उनके पास वो सम्मान नहीं है, फिर भी वो अच्छी लाइफ जी रहे हैं। मैं आपको बताऊं, ऐसा संभव ही नहीं है at the level of mind, human mind. अरस्तु ने एक बात बहुत बेहतरीन कही है, ह्यूमन आर सोशल एनिमल. हम मनुष्य सामाजिक प्राणी हैं और समाज के द्वारा दिया गया सम्मान या अपमान हमारे लिए बहुत मायने रखता है। कई बार आप में से कई लोगों ने यह महसूस किया होगा कि अगर सामाजिक रूप से कभी भी छोटे बड़े स्तर पर अगर आपको कभी अपमानित किया जाए तो उस वक्त मन में जो भावना उभर कर आती है वो है बीइंग अनवर्दी। यानी हम अपने बारे में एक नकारात्मक सोच पैदा कर लेते हैं, हमें यह लगता है कि हमारा जो जीवन है वो व्यर्थ हो गया। एग्जैक्टली सामाजिक सम्मान हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि हमारी एक बेसिक इंस्टिंक्ट है, या जिसको हम बेसिक हंगर भी कह सकते हैं, and that is to become significant in our own surrounding. हम अपने लोगों के बीच, अपने आसपास एक खास इंसान बनना चाहते हैं और इसी की जद्दोजहद हमारे भीतर होती है। आप धन अर्जन करके भी करते क्या हैं? बड़े घर बनाते हैं, बड़ी गाड़ियां लेते हैं, बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ाते हैं, बच्चों के भविष्य के लिए इन्वेस्ट करते हैं और साथ ही कई ऐसे संभावनाएं तलाश कर समाज में प्रतिष्ठा स्थापित करने का प्रयास करते हैं।
सो धन के बाद जो दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज है या पैरामीटर है वो है social recognition to become a successful personality. So अगर आप सोशल रिकॉग्निशन चाहते हैं, व्हाट टू डू, हमें करना क्या पड़ता है सोशल रिकॉग्निशन के लिए? सिंपल है, we have to be a giver, we have to be a donor. हमें कुछ ऐसा करना होता है जिससे सोसाइटी को फायदा हो। हमें एक गिवर पोजीशन होल्ड करनी पड़ती है जहां पे हम सोसाइटी को कुछ दे सकें, वो चाहे छोटी सी खुशियां ही क्यों ना हो, छोटे से खुशी का पल ही क्यों ना हो। सोसाइटी को जब हम देना शुरू करते हैं, they pay us the recognition, वो हमें सम्मान देते हैं, and that particular thing makes us significant. और ये जो सिग्निफिकेंस है ये आपको एक बहुत बड़ी चीज देती है, वो है आत्मसंतुष्टि, सेल्फ कंटेनमेंट। धन बहुत आ जाए लेकिन अगर कंटेनमेंट ना हो तो जीवन व्यर्थ ही हो जाता है। ऐसे में मेरे कई ऐसे स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हैं, कई ऐसे नॉलेज डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हैं, कई ऐसे एक्सपर्टीज डेवलपमेंट प्रोग्राम्स हैं जिन्हें जानकर सीखकर आप अपने आप को एक ऐसी जगह स्थापित कर सकते हैं जहां आप एक डोनर, एक गिवर की तरह समाज के लिए बेहतरीन कार्य कर सकते हैं और समाज से आपको वो रिकॉग्निशन प्राप्त हो सकता है जिसकी आपको तलाश है, जिसकी आपको ज़रूरत है। Now last but not least, the third parameter to become successful is health. अगर आप एक हेल्दी लाइफ लीड कर रहे हैं, you can enjoy everything what you achieved in your life. Imagine करो कि आपके पास पर्याप्त धन है, समाज से आपको बहुत रिकॉग्निशन मिलता है, बहुत सम्मान मिलता है, लोग आपके आदर में झुक जाते हैं, लोग आपको बहुत ज़्यादा एडमायर करते हैं, बट आप फिजिकली सिक हैं, इल हैं, आपका जो स्वास्थ्य है वो खराब है। ऐसे में क्या उन सभी अचीवमेंट्स को आप एंजॉय कर पाएंगे? कई बार मैंने लोगों को देखा है, they are rushing in their life, they are ignoring their health. आज लैंसेट की अपनी एक रिपोर्ट है, Lancet one of the most recognised journal in medical science. Lancet ये कहती है कि दुनिया की पंचानवे प्रतिशत पॉपुलेशन किसी न किसी एक खतरनाक बीमारी से ग्रसित है और उसमें से भी तीन प्रतिशत पॉपुलेशन तो ऐसी है जिनके भीतर कम से कम पांच बीमारियां हैं that can lead them to the death. वो बीमारियां जो उनके मृत्यु का कारण बन सकती है, that means they have fatal diseases. So मैं इस सीरीज के जरिए जो दुनिया भर में दो मिथ हैं खास तौर से हेल्थ को लेकर, मैं उन्हें बस्ट करूंगा। सो मेरे इस सीरीज में एक बहुत बड़ा चंक डेडिकेटेड होगा हेल्थ के ऊपर। कई सारी चीज़ें, कई सारे प्रोग्राम्स, कई सारे वीडियोस मैं आने वाले समय में लाने वाला हूं, जहां मैं स्पेसिफिकली दो मिथ्स को बस्ट करूंगा। पहला मिथ जो हेल्थ को लेकर बनाया गया है, that at a certain age, एक, एक उम्र के बाद बीमारियां लाजमी हैं, यानी एक उम्र के बाद लोगों में कुछ बीमारियां तो आती हैं, हो ही जाती हैं।
दोस्तों, मैं एक चीज़ आपसे स्पष्ट करूं, आप अपने पास्ट में जाकर याद करें, हमारे जो दादा या परदादा होते थे, कभी हमने ये सुना कि वो बीमारियों के साथ जी रहे हैं, वो बेड पे पड़े हैं, वो हॉस्पिटलाइज हो रहे हैं फ्रीक्वेंटली, वो दवाइयों का सेवन कर रहे हैं? मैं आपको कहूँगा, आप अगर याद करें तो 90 टू 95% लोग ऐसे हुआ करते थे जिन्हें जीवन में कभी किसी दवाई की ज़रूरत ही ना पड़ी। मैंने अपने जीवन में ना कभी ये सुना और ना ही मैंने देखा कि मेरे ग्रैंड पेरेंट्स या फोर फादर्स किन्हीं को भी फ्रीक्वेंटली हॉस्पिटलाइज होने की ज़रूरत पड़ी या लाइफ में उन्होंने किन्हीं दवाइयों का सेवन किया। They were living healthy life. क्या कारण है कि आज पंचानवे प्रतिशत लोग बीमारियों के साथ जी रहे हैं? ये पहला मिथ है कि एक सर्टेन एज के बाद, एक उम्र के बाद बीमारियां होंगी ही होंगी। दूसरा एक बड़ा मिथ है कि अगर कुछ सर्टेन बीमारियां आपको लग गईं तो फिर वो बीमारियां लाइफ लॉन्ग आपके जीवन का हिस्सा बन जाएंगी। You have to remain sick और you have to remain ill, you have to follow the protocols which is given by doctors, otherwise you lose your life. मैं आपको एक चीज बताऊं, ये जो सामने आपके सामने जो पर्सन बैठा है, I have got three most dangerous disease in my life. Number one, OCD, obsessive compulsive disorder. Number two, IBS, irritating bowel syndromes, आंतें खराब हो गई थी मेरी। नंबर थ्री, डायबिटीज, जिसे स्लो पॉइजन भी कहा जाता है, साइलेंट किलर भी कहा जाता है। और मैं आपके सामने बैठा हूं, I reversed those diseases. How? That's a secret and I will definitely share with you. मैं आने वाले समय में आपसे वो सभी के सभी सीक्रेट शेयर करूंगा। वैसे अगर आप मेरी पर्सनल लाइफ के बारे में जानना चाहते हैं और ये पर्सनल डिटेल्स जानना चाहते हैं कि कैसी कैसी समस्याएं, कैसे कैसे चैलेंजेस मेरे लाइफ में थे और कैसे मैंने उन्हें ओवरकम किया, तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाकर मेरे पर्सनल लाइफ के बारे में जान सकते हैं, मेरे बारे में जान सकते हैं। वहाँ वीडियो लिंक पड़ी है जिसमें वो पूरी डिटेल्स है किस प्रकार मैंने अपने लाइफ को दोबारा से रिवाइव किया। मैं ऑलमोस्ट डेथ बेड पे था दोस्तों, मैं बिल्कुल डाइंग कंडीशन में था, जहां पे ये प्रेडिक्शन कर दिए गए थे मेरे बारे में that this person is not going to live more than two और three month. From that point of time right now, इस वक्त भी आप जब मुझे स्क्रीन पे देख रहे हैं, आप में से कई लोग हो सकता है ये सोच रहे हो कि मेरे एनर्जी और वाइब्रेशन से ये लगता नहीं कि ऐसे फेटल डिजीजेज मेरे भीतर थी कभी, लेकिन प्रैक्टिकली ये चीज़ें मैं झेल चुका हूँ। और एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताऊं, पिछले छः सालों से मैं किसी भी प्रकार की दवाइयाँ इस्तेमाल नहीं करता। I do not take any kind of pill.
for any disease. Practically and truthfully मैं ये चीज़ें कह रहा हूँ। इसका मतलब बिल्कुल ये नहीं है कि मैं आपको इस वक्त आपकी दवाइयाँ छोड़ने को कह रहा हूँ। No, you have to go by something, you have to go by some processes, otherwise आप अपना नुकसान कर लेंगे। तो यहाँ मैं दवाइयों को रिप्लेस करने के लिए नहीं कह रहा, मैं केवल एक चीज़ मैं आपके सामने, एक तथ्य मैं आपके सामने रख रहा हूँ। आप अगर इस डिजीज शब्द को गौर से देखें, इसे अगर आप दो भाग में डिवाइड करें, there will be two words. Number one is dis and number two is ease. Dis-ease, it means disease. Dis-ease का मतलब क्या है? Where you are not comfortable. आप जीवन में जब आराम का अनुभव नहीं करेंगे, जब आप अनकंफर्टेबल फील करेंगे, you will get a disease, you will have a disease. So basically disease is directly linked with your stress, your struggle. जीवन में जितना संघर्ष होगा, आपके जीवन में उतना ही स्ट्रेस होगा। And if you don't know how to reduce struggle from your life, you won't be able to reduce your stress. और अगर आप एक तनावग्रस्त लाइफ जी रहे हैं, यकीन माने आप कई डिजीजेस को आमंत्रण दे रहे हैं। दोस्तों, मैं अपने इस चैनल के माध्यम से कई ऐसे वीडियोस, कई ऐसे प्रोग्राम्स, कई ऐसे वर्कशॉप्स, कई ऐसे ट्रेनिंग सेशंस लेकर आ रहा हूं जो आपको इन प्रॉब्लम से ओवरकम करने में सहायता करेंगी। और ये जो तीन पैरामीटर्स हैं, money, wealth, number two social recognition and number three health, इन तीनों पैरामीटर्स को कैसे आप फुलफिल करें, कैसे आप अपने लाइफ में वो मनचाही सफलता हासिल करें, वो सीक्रेट्स, वो रहस्य मैं एक एक करके आपके सामने रिवील करूंगा, आपके साथ बैठकर चीज़ों को शेयर कर रहा हूं। इस वक्त आप में से जितने भी व्यूअर्स मेरे इस वीडियो को देख रहे हैं, हो सकता है कि आप एक स्टूडेंट हो, पेरेंट हो, एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, एक ओल्ड एज पर्सन हो, हो सकता है कि आप एक बिजनेसमैन, एक एंटरप्रेन्योर हो, आप समाज के किसी भी सेगमेंट से क्यों ना हो, अगर आप अपने चैलेंजेस के सॉल्यूशंस ढूंढ रहे हैं, if you want to reduce the struggle from your life, if you want to reduce the stress from your life, if you want to achieve your goals, your targets, if you want to live an extraordinary life, if you want to become a unique and a significant person in your surrounding, और अगर आपको ये लगता है कि मेरे प्रेजेंट कंटेंट और आने वाले कंटेंट आपके लिए बेनिफिशियल हो सकते हैं, आपके लिए फ्रूटफुल हो सकते हैं, आपके लिए आवश्यक हैं, तो मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि अभी इसी वक्त आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आने वाले समय में मैं बंडल्स ऑफ कंटेंट लेकर आ रहा हूं, enormous informations, significant knowledges and बहुत सारे रिसर्च आपके सामने लेकर आ रहा हूं, जिसके जरिए आप अपने जीवन में बहुत सारी सफलता हासिल करने में कामयाब होंगे। जब आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उस वक्त बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें, ताकि हर आने वाले कंटेंट की नोटिफिकेशन आपके पास टाइमली पहुंचे और आप इन सीक्वेंस को लगातार देख सकें, क्योंकि एक के बाद एक जैसा मैंने कहा, बहुत सारी इंफॉर्मेशन मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं। अगर आपको वीडियो की इंफॉर्मेशन पसंद आई हो, लाइक करना ना भूलें, सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ-साथ में बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। अगली वीडियो में दोबारा मुलाकात होगी कुछ नए कंटेंट के साथ, कुछ बेहतरीन तथ्यों के साथ। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहें, आबाद रहें। Thank you very much.